नमस्कार दोस्तों, Surendra Help चैनल में आपको स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा नगर पालिका आम निर्वाचन 2022 का रिजल्ट जारी हो चुका है। दोस्तों ऐसे में अगर आप पता लगाना चाहते हैं जो नगर परिषद, नगर निगम और नगर पंचायत का कौन सा उम्मीदवार यानी विजयी हुआ है, कितना कुल बहुमत मिला है, वोट मिला है, ये सारा कुछ डिटेल आप अपने मोबाइल से चेक कर सकते हैं, यानी उसका रिजल्ट निकाल सकते हैं और कौन सा उम्मीदवार कितना वोट से हार गया है, ये सारा कुछ आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें और दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और किस प्रकार से ये मुख्य पार्षद, वार्ड पार्षद और उप पार्षद का रिजल्ट चेक करते हैं, इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप आपको बतलाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। इस तरह से ओपन हो जाने के बाद अब आपको क्या करना है, सर्च में यहाँ पर टाइप करना है S C C dot Bihar dot gov dot in दो हज़ार बाईस, ठीक है। इतना लिख करके और इसको सर्च करना है। दोस्तों इसका लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से भी आप आसानी से चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसके ऊपर में सर्च करते हैं। तो दोस्तों सर्च कर देने के बाद अब आपके सामने में एक नया पेज इस तरह से खुल के आ जाएगा। यहाँ पर सबसे फर्स्ट में ही एक लिंक मिल जाता है, नगर पालिका आम निर्वाचन 2022, ठीक है। S C C dot Bihar dot gov dot in इनका जो लिंक है इसके ऊपर में एक बार आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने फिर से एक नया पेज खुल के आ जाएगा और ये पेज को पूरा ओपन होने देना है, ठीक है। ओपन हो जाने के बाद अब आपके सामने में यहाँ पर रिजल्ट करने का ये पेज खुल के, रिजल्ट चेक करने का ये पेज खुल के आ जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हैं सबसे फर्स्ट में यहाँ पर देख सकते हैं नगर पालिका आम निर्वाचन 2022, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर आपका आपको क्या करना है, पद का नाम देना है, उसके बाद यहाँ पर जिला का नाम सेलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ पर नगर निकाय का प्रकार यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले पद का नाम सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो पद का नाम है, जैसे आप मुख्य पार्षद का चेक करना चाहते हैं या उप पार्षद का या वार्ड पार्षद का, तो यहाँ से टिक आउट करना है, ठीक है। तो चलिए मैं वार्ड पार्षद को आपको हम चेक करके बतलाते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जिला का नाम सेलेक्ट करना है, आपका जो जिला है कहाँ पर है जिला, उसको सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नगर निकाय का प्रकार सेलेक्ट करना है, जो आप कौन सा नगर नगर निगम में आते हैं या नगर परिषद में आते हैं या नगर पंचायत में, तो यहाँ से सेलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पर नगर परिषद का हम रिजल्ट चेक करके आपको बतलाते हैं। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं नीचे में नगर निकाय का नाम सेलेक्ट करना है। इसमें नगर निकाय यहाँ पर चार है, ठीक है। तो इसमें से जो भी आपका नगर निकाय का नाम है उसके ऊपर में टिक आउट करना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पर वार्ड संख्या सेलेक्ट करना है, ठीक है। आपका वार्ड कितना है, कितना नंबर है वार्ड का, तो यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। तो जो भी आपका वार्ड है यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर शो वाला जो ऑप्शन है नीचे में देख सकते हैं शो का ऑप्शन, इसके ऊपर में एक बार टिक करना है, ठीक है। तो इसके शो के ऊपर में क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने में ये सारा डिटेल आपके सामने में खुल के आ जाएगा जो कौन सा पार्टी जीता है। तो चलिए इसके थ्री, इसको हम थ्री डॉट के ऊपर में क्लिक करके इसको डेस्कटॉप साइड कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू के ऊपर में क्लिक करते हैं और ये सारा रिजल्ट यहाँ पर आ चुका है। तो देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले आपका जिला का नाम मिल जाएगा, उसके बाद अनुमंडल का नाम मिल जाएगा, नगर निकाय का नाम मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर इसको लेफ्ट साइड करते हैं और कौन, कौन सा पद है यहाँ पर पद का नाम मिल जाएगा, वार्ड का नाम मिल जाएगा और उस वार्ड में कितना कैंडिडेट यानी चुनाव लड़ लड़ रहे थे ये सारा का नाम यहाँ पर मिल जाएगा, प्रत्याशी का नाम। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं इधर मिल जाएगा या कुल प्राप्त मत ए, कितना वोट मिला है उस कैंडिडेट को, तो यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर दो सौ सड़सठ ये हाईलाइटेड है, ग्रीन कलर का जो हाईलाइटेड नंबर है यहाँ पर, उसके बगल में जो है नाम यही यहाँ पर देख सकते हैं जो विजेता हुआ है, ठीक है। तो जिसके सामने में ग्रीन कलर लगा हुआ है यानी उस वार्ड से वही कैंडिडेट यानी जीता है, यानी विजय हासिल किया है, दो सौ सड़सठ नंबर है। और सभी के सामने में कौन सा कैंडिडेट को कितना नंबर मिला है यानी वोट मिला है यहाँ पर देख सकते हैं, ये सारा डिटेल यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं जो फर्स्ट में यहाँ पर तेरह तेरह वोट मिला है, छत्तीस और इक्कीस, तेरह, दो सौ सैंतालीस, एक सौ सत्रह, एक सौ उनहत्तर और यहाँ पर सबसे ज़्यादा वोट मिला है दो सौ सड़सठ, यानी ये लुखिया देवी के, लुखिया देवी उस वार्ड से विजेता है। तो दोस्तों इसी तरह से आप वार्ड पार्षद हो या मुख्य पार्षद हो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर वार्ड पार्षद को हम अब मुख्य पार्षद का हम चेक करके बतलाते हैं। तो ये यहाँ पर मुख्य पार्षद के ऊपर में टिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये शो वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर में क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं जो जिला का नाम, अनुमंडल का नाम और नगर निकाय का नाम, पद का नाम और प्रत्याशी का नाम, कुल पर कुल प्राप्त मत यानी किसको कितना वोट मिला है यहाँ पर मिल जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं जो ये व्यक्ति यानी जीत हासिल किया है यानी विजेता हुआ है, बावन सौ सात अंक मिला है इनको, ठीक है। और सभी कैंडिडेट के नीचे में देख सकते हैं जो कुल कितना वोट मिला है ये सारा डिटेल यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से आपको मुख्य पार्षद, उप पार्षद का भी यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो उप पार्षद के ऊपर में टिक करना है, उसके बाद शो के ऊपर में क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद यहाँ से आप चेक कर सकते हैं जो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो ग्रीन कलर का जो है हाईलाइटेड यहाँ पर देख सकते हैं पच्चीस सौ बानवे यानी संजय कुमार विजेता हुआ है। तो इसी तरह से आप नगर पालिका आम निर्वाचन 2022 का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।